कहते हैं उधार की जूती खैरात का नाड़ा, पर्दे मुल्ला ब्याह उधारा। Pakistan में आईएमएफ ने कह दिया ना बाबा ना, और उसके बाद Pakistan में गिरफ्तारियों का दौर चला है। आखिर आईएमएफ Pakistan के बीच ऐसा कौन सा घोटाला हो गया है जिसके बाद गिरफ्तारियां शुरू हो गई हैं आईएमएफ के कारण? जानेंगे Pakistan में क्या है मामला। तो वहीं दूसरी तरफ ये जो मैप देख रहे हैं ना, इस मैप में एक खास हथियार है जो पूरी दुनिया में छाया हुआ है। जितना ये ब्लू कलर देख रहे हैं, ये वो देश हैं जो उस खास हथियार का इस्तेमाल करते हैं। और अब हमने आपको बताई थी कि किस तरीके से आर्चर की जल्द ही उड़ान होने वाली है, पर असलियत निकलकर अब सामने आ गई है। जानेंगे आर्चर एनजी की क्या असलियत है और असल में कौन सी चीज है जो निकलकर दुनिया के सामने आ गई है और इसके पीछे कौन है। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। पड़ोसी Pakistan की हालत कैसी है ये किसी से छिपा हुआ नहीं है। Pakistan को अब आईएमएफ डील ना के बराबर हो गई है। Pakistan पहुंची थी आईएमएफ की टीम, लेकिन आईएमएफ की टीम को शायद सारी चीजें नहीं मिली, जिसके बाद आईएमएफ ने फिलहाल के लिए तो ना कह दिया है। दिसंबर 2022 के दौरान Pakistan ने खरीदा 5 अरब डॉलर का और बेचा 2.6 अरब डॉलर का। मतलब जो घाटा था, व्यापार घाटा, वो 2.8 अरब डॉलर का था। पेट्रोल, खनिज, गैस, कोयला, इनकी खरीद पर हर महीने करीब 1.75 अरब डॉलर खर्च करने पड़े हैं। और ताज़ा जो आंकड़े हैं वो बता रहा है कि Pakistan के पास कुल 3 अरब डॉलर का विदेशी मुद्रा भंडार बचा हुआ है। यानी बाकी जरूरी चीजों को खरीदना अगर छोड़ भी दिया जाए तो देश की गाड़ी को पटरी पर टिकाए रखने के लिए पेट्रोल, गैस, कोयला की आयात के लिए ही अगर कहा जाए कि नहीं सिर्फ इतना ही खरीदो तो भी हर महीने 1.75 अरब डॉलर का इंतजाम करना होगा, जो कहाँ से होगा। आईएमएफ के चक्कर काट रहा है फिलहाल, लेकिन आईएमएफ का चक्कर काटने के लिए भी ये डूबते को तिनके का सहारा है। एक बड़ा दलदल है, इस दलदल से Pakistan बाहर नहीं आने वाला है। करीब 360 अरब डॉलर की जीडीपी वाले देश पर लगभग इतना ही कर्ज का बोझा है। इसमें से करीब 130 अरब डॉलर विदेशी कर्जा है। 30 अरब डॉलर का कर्जा तो चीन का ही है, जिसकी सालाना किस्तों का भुगतान करने के लिए China कह रहा है हम तुम्हें और ज्यादा वक्त नहीं देने वाले हैं। ऊपर से भारत से दुश्मनी पालकर Pakistan ने खुद को चीन के ऊपर और ज्यादा निर्भर बना लिया है। चीन इसका नाजायज फायदा भी उठा रहा है। Pakistan में होने वाले निवेश को चीनी कंपनियां अपने हिसाब से बढ़ा चढ़ा कर दिखाती है और चीनी सरकारी बैंकों से ही कर्ज लेना पड़ता है Pakistan को, जो दो से तीन गुना ज़्यादा ब्याज दर लगाती है। और जिस तरीके की स्थिति बन गई है उसे देखकर ये लग रहा है कि Pakistan कहीं जाएगा भी तो मांगने के लिए ही जाएगा। अब हालात देखिए, आईएमएफ ने ना कहा और स्क्रीन आपको दिख रहे हैं जनरल मुनीर, जो इस वक्त चीफ है पाकिस्तानी सेना का, और ये बंदा दौड़ गया यूएई। यूएई खास तौर पर ये मांगने के लिए ही पहुंचा है, ये चीज तो साफ दिख रहा है। द न्यूज में ये खबर छपी है कि यूएई के राष्ट्रपति शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान ने Pakistan के सेनाध्यक्ष जनरल सैयद असीम मुनीर के साथ एक पैलेस में बैठक की है और Pakistan में यूएई दूतावास द्वारा शनिवार को ट्विटर में इसकी जानकारी दी गई कि हाँ ये बैठक हुई है। बैठने के अंदाज से ही आपको दिख रहा है कि Pakistan के जनरल मुनीर इस वक्त मांग रहे हैं पैसा कि हमें पैसा दे दो, हमें किसी तरीके से बचा लो। Pakistan के हालात इस तरीके के हैं और इन सब के बीच में खबर ये आ रही है कि पूर्व पाकिस्तानी वित्त मंत्री आईएमएफ की डील को फेल कराना चाहते थे। अब इसके लिए शहबाज सरकार ने दिए गिरफ्तारी के आदेश। अब ये क्यों फेल कराना चाहता था ये तो यही जाने। अब मामला कैसे निकलकर सामने आया तो आपको बता दें, मामला निकलकर सामने आया 2022 में एक ऑडियो लीक हो गया। इस ऑडियो लीक में पूर्व मंत्री तारीन को पाया गया कि ये खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के वित्त मंत्रियों को कह रहे हैं, आप बता देना कि आप कोई पैसा देने वाले नहीं हो, मानसूनी बाढ़ के आलोक में जो कुछ भी आने वाला है पैसा नहीं देने वाले हो, अतिरिक्त पैसा राज्य सरकार नहीं देगी। आईएमएफ जब ये बात सुनेगा कि यहाँ तो इनके राज्य में ही फूट पड़ी हुई है, ये पैसे देने के हालात में नहीं है, तो आईएमएफ लौट जाएंगे। ऑडियो लीक की ये बात सरकार तक पहुंच गई है और सरकार अब समझ रही है कि घर में ही है कोई जो नहीं चाहता है कि आईएमएफ पैसे दे, इसलिए अब यहाँ पर गिरफ्तारी के आदेश शुरू हो गए हैं। खैर, ये सारी चीजें अब तो होंगी ही, घर टूटेगा तो वो टूट कर बिखरेगा ही और बिखरने से पहले ये सारी चीजें होनी निश्चित है। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ एक हड़कंप मच गया है जब सच सामने निकल कर आया है। उन्नीस सौ चौरानवे का वक्त था, इजराइल एक ताकतवर हथियार बनाना चाहता था और उसने उन्नीस सौ चौरानवे में उस ताकतवर हथियार का फर्स्ट फ्लाइट किया, पहली बार उड़ी। फिर आया 2005 का समय और 2005 के समय में ये पूरी तरीके से तैयार हो गया। ये एक ऐसा हथियार था जो जीपीएस नेविगेशन डिवाइस से चलता था, यानी कि ये उड़ता था और इसे कंट्रोल ग्राउंड में बैठकर किया जा सकता था। और दूसरी बात ये थी कि अगर ये टारगेट मिस कर देता या इसे कोई प्रॉब्लम होने लगती और ग्राउंड से कांटेक्ट टूट जाता, तो इसकी खासियत ये थी कि ये हथियार हवा में उड़ते हुए वापस अपने बेस में आ सकता था, अगर किसी तरीके से ग्राउंड से कम्युनिकेशन टूट गया तो। कमाल का ये हथियार जो 250 केजी के वॉरहेड को ले जा सकता था। इंटेलिजेंस सिस्टम इसका रडार सिस्टम बहुत पावरफुल था। इसके साथ ही साथ इसमें लगे कैमरा ये एकदम तुरंत तुरंत की ताज़ा और हाई रेजोल्यूशन की तस्वीरें भेजते थे। 2005 में इसे इजराइल की सेना में शामिल किया गया और 2008-2009 में इसका जलवा दिखा और वो जलवा दिखा गाजा में। एक बार को तो समझ में नहीं आने लगा आसमान में ये कौन सी चीज आ गई है जो बिल्कुल भी मौका नहीं दे रही है सामने वाले को और मार कर गिरा रही है। ये था हेरोन ड्रोन। इस हेरोन ड्रोन ने इतनी ज़्यादा ख्याति बहुत कम समय में पाई कि मैप पे आप देख सकते हैं, ये जो ब्लू कलर है, ये ब्लू कलर के देश ने धड़ाधड़ खरीदना शुरू कर दिया। भारत भी इसमें शामिल है, तुर्की भी इसमें शामिल है। इसके अलावे बहुत सारे Azerbaijan, Brazil, Canada, Ecuador, Germany, Greece, ये सारे देश इसमें शामिल हैं जिन्होंने खरीदा। ये जो लाल वाला Australia दिख रहा है, ये पहले इस्तेमाल करता था। हेरोन ड्रोन भारत ने भी लीज पर लिया 2021 में, पर अब अचानक से आर्चर एनजी सामने आ गया जिसकी फर्स्ट फ्लाइट होनी है। और आपको जानकर बहुत खुशी होगी कि कहा जा रहा है कि आर्चर एनजी जो देख रहे हैं आप, दरअसल इजराइल का हेरोन एम के टू है, यानी कि एडवांस वर्जन हेरोन का, और ये दोनों मिलकर बना रहे हैं इस आर्चर एनजी ड्रोन को। एचएएल के चीफ ने रिसेंटली हाल ही में ये कंफर्म किया कि भारत और इजराइल की एरोस्पेस इंडस्ट्री मिलकर बना रही है एक यूएवी, जिसे माना जा रहा है कि ये आर्चर एनजी ही है। खैर, इस खुलासे ने कई दुश्मनों के रोंगटे जरूर खड़े कर दिए होंगे। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, comment कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।